हेलो गईस कैसे हैं आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए विडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गईस कि Samsung Galaxy M35 5G फोन में आप लोग बैक बटन को कैसे लगा सकते हो अगर आपके पास एक Samsung Galaxy M35 5G फोन है और इस फोन में जो आपको बैक बटन को लगाना है अगर आपके फोन में बैक करनी के लिए कोई भी बटन नहीं है गईस मेरे फोन में देख सकते बैक करनी के लिए कोई भी वर्चुल बटन नहीं है तो मुझे यापर gesture को यूज़ करके बैक करना पर रहे गाए साइड मेसेज़ साल है स्लाइड वगरा करके बैक करना पर रहे लेकिन बहुत सारे फोन में आपने देखा होगा इसकी स्क्रीन के नीचे जो यापर तीन बैक बटन होते है गाईस एक तो बैक करने के लिए एप इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बैक बटन को लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फॉन के सैटिंग्स में जाना है सैटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रोल डाउन करेंगे तो डिस्प्लै का ओप्शन मिलेगा डिस्प्लै पे क्लिक क करेंगे क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रोल डाउन करना है तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इस नवीगेशन बार का तो इस नवीगेशन बार के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहापर आपको दो ऑप्शन मिलेगा बटन्स और स्वाइप buttons के option पे click कर देना है click करती है आपके screen में button आ जाएंगे back करने के लिए देख सकते back button आ चुका है home screen और recent आपको देखने के लिए button आ चुका है more option का option मिलेगा more options पे click करेंगे अगर आपको back button को उल्टा कर देना है मतलब अगर आपके phone में right side में back button आपको left side में लाना है तो जिचे देख सकते हैं आप लोग right left दोनों side में back button को लगा सकते हो तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Samsung Galaxy M35 5G phone में आप लोग back button को लगा सकते हो तो कैसा लगा गागा इस आप लोगों कोई वीडियो अगर subscribe जरूर से कर लिजिए मिलताए का लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए पाई